जी तो आप सवाल पुछेंगे? जी हुकम जी कौन पूछ रहा है? मैं पिछले दस दिन पहले AICC से हमने एक प्रैसवार्ता की थी जिसमें NCRB का डेटा हमने भी जारी किया था और एक बड़ी अजीब सी विडंबना है कि इनकी अपनी सरकार का डेटा ये खुद नहीं पढ़ते इनकी सरकार का डेटा बताता है कि UP में क्या हो रहा है, आसाम में क्या हो रहा है अन्नी राज्यों में क्या हो रहा है और इसमें कोई competition या प्रतिवगिता नहीं हो रही कि मेरी कमीज, तुमारी कमीज से सफेद कैसे वाला हमारी मानसिक्ता नहीं है अपराद अपराद होता है गलत गलत होता है लेकिन सरकार कितनी जागरूख है ये आप तुलना जरूर कर सकते है अशोक गहलोत की सरकार ने जब भी इस तरह की कोई वार्दात हुई त्वरित कारवाई करके एक उधारन पूरे देश को दिया कि कैसे सरकार को त्वरित कारवाई करनी चाहिए हम इनके जैसे नहीं है कि कठुआ में उन्नाव में हाथरस में कोई वार्दात हो तो बलातकारियों के साथ जाकर खड़े हो जाते है तो कोई तुलना हो ही नहीं सकती इनके साथ हमारी तो इस तरह की गैर जिम्यदाराना जिपणिया मंत्रियों को शोभा नहीं देता है आपने संसद की कारवाई देखी दो घंटे तेरा मिनिट प्रधान मंत्री का उद्बोधन सुना हासी ठिठोली कर रहे हैं फुहड मजाक चल रहा है नारे बाजी चल रही है एक तरफ मनिपूर में महिलाओं के साथ क्या हो रहा है वो भी आपने देखा तो आप मुझे बताईए ये दानव बानसिक्ता नहीं है तो क्या है महिलाओं के साथ अपने देश की महिलाओं के साथ इतनी सरयाम बत्तमीजी हो रहे हैं बत्सलूकी हो रहे हैं बलादकार हो रहे हूं और सदन में प्रधान मंतरी नेत्रित्व कर रहे हूं फूहर मजाग का नारेबाजी का इस देश के इतिहास में कई प्रधान मंतरी देखे हैं अलग-अलग पार्टी के प्रधान मंतरी देखे हैं ऐसा प् कि आज जो लड़ाई चल रही है जो संघर्ष चल रहा है वो दानव और मानव का चल रहा है इसमें कोई शक्त की बात नहीं है हम उनसे यह जानना चाहते हैं मनिपूर का दौरा कप करेंगे जहां देखो प्रदानमंत्री वोट के लिए जाएंगे प्रचार के लिए जाएंगे और जहां देश में कोई मुसीबत आई प्रदानमंत्री का मूँ बंद कान बंद आखें बंद और दौरे बंद इस देश को एक जिम्मेदार प्रदानमंत्री चाहिए एक प्रचार मंत्री नहीं चाहिए मैयमति जी को हम आँक्डे ज़रूर भेजेंगे हमारे बराशषण जी खड़े हैं मैं इनको भी आगर्य करूँगा कि तमाम आँक्डें भेज दें फो सकता है में उन नहीं पहुंचे होंगे हो सकता है आपकी अखबार है और आपका चैनल्स वो नहीं देखती होंगी तो उनको ग्यान नहीं होगा कि राजिस्थान किस तरीके से कितनी योजनाएं यहां आई जनकल्यान की और कैसे लोगों को राहत मिली हम तो उनको आमंत्रित भी करेंगे आएं यहां जरा दौरा करें अपने वरकर से मिले हमारे वरकर से न भी मिले कोई बात नहीं आम आत्मी से मिले आम नागरिक से मिले उन्हें समझ में आ करें पार्टी ने काम दे रखा है मैं उसमें वड़ा संतुष्ट हूँ और मेरा प्रयास रहेगा कि उस काम पर मैं खरा उत्रूँ ऐसी कोई नियत नहीं है कि राजिस्थान से मैं चुनाव लेड़ा या कहीं से भी चुनाव लेड़ा उद्यपूर में जो 20-25 साल से हमारे कारेकरता मेहनत कर रहे हैं उनका हक बनता है टिकेट पर इसमें मुझे नहीं लगता कि मेरे जैसा वेक्तिभले में उद्यपूर का हूँ मैंने वहां सक्रिय राजनीती नहीं किये तो मेरा हक नहीं बनता हूँ लगोंपर विश्वास है लोगों के आँखों में जब देखते हैं उनकी संतुष्टी के भाव दिखते हैं और लोगों को जो प्रसनता दिखती है शोग गहलोज जी की योजनाओं को देखकर उससे हमें एक मन में भरोसा बनता है कि बिलकुल इस बार फिर इस बार तूटेगा और कॉंग्रेस की सरकार फिर से आएगी मैंने देखा नहीं वो स्टेट्मेंट लेकिन इतिहास के साथ जो तोड़ मरोड की जा रही है गांधी तक को इतिहास से धकेला जा रहा है तो आप सोचिए कि इनकी नियत क्या है और ये कहां जाकर रुखेंगे इससे पहले इने रोकना होगा दन्यवाद बिल्कुल ठीक कह रहे हैं यहाँ अगर दस नेता हैं भाजपा के तो ग्यारां ग्रूप्स है क्योंकि एक आदमी डबल क्रॉस कर जाता है तो अगर इतने गुट हैं जिस पार्टी में वो कैसे चुनाव लड़ेगी वो किसका चहरा सामने रखेगी सुनाए कोई रथियातरा निकल रही है उसमें भी लड़ाई चल रही है कि कौन बैठेगा रथ पर हैं है यही नहीं इनके पास चहरे तो इसलिए यह बाहर से चहरे लाते हैं मोदी जी अमिट शा जी नटा जी में जादा नहीं बोलता है विचारों को मुझे दया भी आती है उनको यह अध्यक्ष बना रखा है पीछे रख दिया जाता है उनको और भी कई हैं तो अशो कहलो जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि स्थानिये नेत्रित्व भारती जनता पा डेखे जहां मुख्यमंत्री tax के सामने उस तरह जुछि हो सवाल नहीं हो जब सवाल ऐसे तब उठते हैं जब हम विपक्ष में बैखें जब हो यह सत्ता में बैठें हैं सरकार है आपके आपके PCC प्रेजिदेंट आपके सामने हैं अशो कहलोज जी का चेहरा आपके सा पूसले दोर लोगों के मन में जो नारा है वो लगेगा इसको आप कैसे रोख सकतेगे और क्यों रोखना चाहते हैं अपरिमारे नेता हैं और इतने पॉपफुलर नेता हैं दो उनके विश्ए में तो कोई सवालALLS जिस तरह कानून विवस्था चर्मराते हुए दिख रही थी, मुझे लगता है ये बहुत परिपक्व कदम उठाया गया। जिस तरह कानून विवस्था चर्मराते हुए परिफक्वाइब कर दोगता है।